Hello everyone, welcome to ixamBee. Students, my name is Anshul Malik and I am your reasoning mentor. Students, as you all know कि IBPS PO का जो नोटिफिकेशन है वो ऑलरेडी आउट हो चुका है और आप 22nd ऑफ अगस्त तक इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में मैं आपको Reasoning सब्जेक्ट का प्रीवियस 5 ईयर का एनालिसिस दूंगा, जहां पर मैं आपको बताऊंगा कि किस सेक्शन से कितने क्वेश्चंस आते हैं और हर एक सेक्शन का क्या वेटेज होता है। साथ ही साथ मैं आपको 5 सालों के कट ऑफ भी बताऊंगा ताकि आपको मालूम हो कि कंपटीशन कितना ज़्यादा है और हमें कितनी मेहनत करने की ज़रूरत है। स्टूडेंट्स, अगर आप डेडिकेटली तैयारी करना चाहते हैं for IBPS PO and LIC तो we have ultimate Beebanker course for you. Students, इस कोर्स की खास बात यह है कि यहाँ पर हर वीक में 24 टू 25 लाइव क्लासेस होती हैं, जहाँ पर आप फैकल्टी से 101 अपने सारे डाउट पूछ सकते हैं। We have ultimate features for this particular course also, जहां पर आपका वीकली टेस्ट भी हम कंडक्ट करते हैं और पूरी performance monitoring and hold hand holding के साथ आपकी प्रिपरेशन कराई जाती है। अभी इस कोर्स पे 45% ऑफ चल रहा है। It just you have to use the code banker 45 in order to avail this particular offer. Students, ये कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स हैं। अगर आपने अभी एप्लीकेशन फॉर्म नहीं फिल किया है और आप अपनी बैंक प्रेफरेंसेस को लेकर भी कंफ्यूज हैं, तो कल मैंने इसी चैनल पर चूजिंग दी बैंक प्रेफरेंस करके एक वीडियो डाला था, जहां पर आप बैंक प्रेफरेंसेस चुन सकते हैं। ये बहुत सारे फैक्टर्स पर डिपेंड करता है students, so I would recommend कि आप उस वीडियो को ज़रूर देखो। तो स्टूडेंट्स, यहाँ पर मैंने 2017 से लेकर 2021 तक का डाटा पेश किया है। Students, as you all know कि पजल एंड सेटिंग अरेंजमेंट का जो वेटेज है वो मैक्सिमम रहता है, और अगर हम Prelims एग्जाम्स में भी देखें तो 20 क्वेश्चन हर साल पजल्स एंड सेटिंग अरेंजमेंट में से पूछे गए थे। आप 2021 में देख लो कि अनसर्टेन नंबर ऑफ रो, जहां पर डबल रो नॉर्थ फेसिंग और साउथ फेसिंग का क्वेश्चन था, साथ ही साथ flat and floor based puzzle आपसे पूछा गया था और एक सिंपल पजल भी पूछा गया था जहां पर एक ही वेरिएबल था। उसी तरीके से अगर हम 2020 की बात करें तो मंथ बेस्ड पजल पूछा गया था, सर्कुलर एंड लीनियर अरेंजमेंट आपसे पूछा था और एक क्लासिफिकेशन बेस्ड पजल क्वेश्चन में पूछा गया था। उसी तरीके से बॉक्स पजल 2019 में स्क्वायर एंड सिटिंग अरेंजमेंट और मंथ बेस्ड का क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। उस सिमिलरली नोट पर 2018, 2017 में भी क्वेश्चंस पूछे गए थे, तो आप पज़ल एंड सिटिंग अरेंजमेंट का डेडिकेटली प्रिपरेशन करें। और स्टूडेंट्स अभी एग्ज़ाम टाइम में मतलब आपके पास दो से ढाई महीने हैं, तो मैं आपसे रिकमेंड करूंगा कि हर दिन आप कम से कम तीन पज़ल और तीन सिटिंग अरेंजमेंट ज़रूर सॉल्व करें, क्योंकि मैक्सिमम वेटेज यहीं पर रहने वाला है। मैं जानता हूं कि कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस को स्टूडेंट्स ईजिली सॉल्व कर लेते हैं, क्योंकि वहां पर सिर्फ आपको कॉन्सेप्ट्स आने चाहिए। जैसे सिलोजिज्म को देखोगे तो सिलोजिज्म से पक्का आपका क्वेश्चन पूछा जाता है Prelims एग्जाम में। We don't expect कि रिवर्स सिलोजिज्म से क्वेश्चन आएगा, पर सिंपल सिलोजिज्म जहां पर ओनली ओनली अ फ्यू के क्वेश्चंस होते हैं वो ज़रूर पूछे जाते हैं। तो जब भी पूछते हैं तो पाँच या तीन क्वेश्चन आपके पजल्स सिलोजिज्म से पूछे जाते हैं। उसी तरीके से ब्लड रिलेशन को भी आप प्रिपेयर कर सकते हैं। नंबर बेस्ड कोडिंग आपको पता है, new pattern coding and decoding के सवाल आजकल पूछे जाने लगे हैं। Alpha based coding, meaningful word कैसे बनाते हैं आप, उस तरीके के question, alpha numeric series, coding, decoding and direction test को भी प्रिपेयर करने की ज़रूरत है। तो आप एक चार्ट बना सकते हैं स्टूडेंट, जहां पर आप daily puzzle and sitting arrangement तो सॉल्व कर ही रहे हैं, साथ ही साथ आपका जो मेन फोकस होना चाहिए कि एक हफ्ते में कम से कम दो से तीन कॉन्सेप्चुअल टॉपिक आप टारगेट करते हैं। उसी तरीके से अगर हम Mains की बात करें, Mains में भी आप देख सकते हो पजल एंड सिटिंग अरेंजमेंट का कितना ज़्यादा वेटेज है। Almost fifty percent of your paper comes from this, right. और ऐसा तो नहीं है कि आप Prelims की तैयारी करोगे तो Mains की तैयारी तो आपको साथ ही साथ करनी पड़ेगी। Mains के आ, पेपर में नॉर्मली हाई लेवल के puzzle and sitting arrangement question पूछे जाते हैं, तो आप बेसिक से स्टार्ट करते हुए हाई लेवल तक प्रिपेयर करें ताकि आपकी टाइम, स्पीड, एक्यूरेसी तीनों चीज़ें इंक्रीज होती रहें। उसी तरीके से आप बाकी के कॉन्सेप्चुअल टॉपिक भी देख सकते हैं। Reasoning में ज़्यादा कॉन्सेप्चुअल टॉपिक नहीं है स्टूडेंट्स। अगर आप हफ्ते में एक या दो कॉन्सेप्चुअल टॉपिक भी टारगेट करते हैं, जैसे सिलोजिज्म एंड ब्लड रिलेशन, तो आपको काफ़ी क्वेश्चन पेपर में देखने को मिलेंगे। उसी तरीके से कोडिंग, डिकोडिंग, अल्फान्यूमेरिक सीरीज से Prelims में मोस्टली क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जहां पर Mains की बात है, लॉजिकल रीजनिंग, एनालिटिकल रीजनिंग का काफ़ी ज़्यादा वेटेज रहता है। उसी तरीके से मशीन इनपुट आउटपुट और इनइक्वालिटी के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। तो इन्हीं टॉपिक पे आपको रिवीजन करने की ज़रूरत है। स्टूडेंट्स, आप सभी को पता है कि IBPS PO का जो एग्जामिनेशन है वो थ्री स्टेज प्रोसेस है, यानी पहले आपका Prelims एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा, फिर Mains एग्ज़ाम और थर्ड आपका इंटरव्यू कंडक्ट कराया जाएगा। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर Prelims का कट ऑफ प्रेजेंट किया है 2017 से लेकर 2021 तक। आप सभी को पता है कि Prelims में सिर्फ तीन ही सब्जेक्ट होते हैं, आपका क्वांट, रीजनिंग और इंग्लिश। जहाँ पर इंग्लिश 30 मार्क्स का होता है विद 30 क्वेश्चन और क्वांट्स और रीजनिंग सेक्शन 35 35 मार्क्स के होते हैं। तो टोटल 100 मार्क्स का आपका ये पेपर होता है। और अगर हम कट ऑफ की बात करें कि 100 में से 2021 में जनरल कैटेगरी में आपको 50.5 मार्क्स चाहिए थे।
2020 की बात करें तो 58.75 का स्कोर चाहिए था आउट ऑफ 100। उसी तरीके से 59.75 का 2019 में, 2018 में 56.75 और 2017 में 42.75। तो स्टूडेंट्स, ये कट ऑफ हमेशा वेरी करता है depending upon the level of the examination या कितने नंबर ऑफ जो कॉम्पिटिटर्स हैं आपके वो कितने टैलेंटेड हैं, कितने अच्छे से पढ़ाई करके आते हैं। तो इन बातों पे कट ऑफ हमेशा वेरी करेगा। पर अगर हम एक रेंज देखें, ये जनरल कैटेगरी की रेंज है, आप ये ब्लू लाइन से आ, देख सकते हैं, ये जनरल कैटेगरी की जो रेंज है। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि अगर आपको सेफ साइड रहना है कि एग्ज़ाम थोड़ा सा डिफ़िकल्ट या फिर मॉडरेट आ जाए तो 50 से 60 की रेंज सफिशिएंट है in order to clear your prelims examination. आप ट्राई कीजिए कि 55 के आसपास आप नंबर लेकर आएँ जब भी आप अपने मॉक टेस्ट दे रहे हों या कोई भी ऐसे आप टेस्ट लगा रहे हों, तो 50 से 60 का रेंज हमेशा देखा गया है अगर मैं Prelims की बात करूं। स्टूडेंट्स, आपको पता है कि सेक्शनल कट ऑफ भी होता है इस पर्टिकुलर एग्जामिनेशन में। अगर IBPS PO Prelims की बात करूं तो 2021 के एक बार सेक्शनल कट ऑफ पर भी नज़र डाल लेते हैं। आपको पता है ओवरऑल कट ऑफ 50.5 था 2021 में, पर सेक्शनल भी कट ऑफ क्लियर करना ज़रूरी है, मिनिमम मार्क्स लाना ज़रूरी है। तो अगर आपका इंग्लिश क्वांट या रीजनिंग में अगर हम कट ऑफ स्कोर देखें आपका you are category यानी जनरल कैटेगरी में, तो इंग्लिश में कम से कम आपको 10 नंबर, क्वांट में 9 नंबर और रीजनिंग में 10 नंबर चाहिए in order to clear the sectional cut off. तो अभी भी इन सभी का सम आप करेंगे तो आपको 29 मार्क्स मिलेगा। और आपको चाहिए कितने नंबर थे ओवरऑल कट ऑफ क्लियर करने के लिए? 50.5 मार्क्स। तो सेक्शनल कट ऑफ क्लियर करने का बिल्कुल ये मतलब नहीं है कि आपका सिलेक्शन हो गया। तो आप कोई भी ऐसे दो सब्जेक्ट पकड़ सकते हैं जिसमें आप स्ट्रांग हो, जो आपकी हेल्प करेगा in order to achieve the overall cut off. उसी तरीके से अगर मैं Mains की बात करूं, आपको पता है IBPS PO का जो Mains एग्जामिनेशन होता है उसमें Reasoning, इंग्लिश, डाटा इंटरप्रिटेशन, आपकी जनरल अवेयरनेस और डिस्क्रिप्टिव इंग्लिश का पेपर होता है। तो टोटल 225 मार्क्स का आपका पेपर होता है। और सेक्शनल कट ऑफ की बात करें जनरल कैटेगरी में, तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि रीजनिंग में कम से कम आपको 7.25 मार्क्स चाहिए थे और इंग्लिश में 13.25, 9.25 आपका डीआई में, जनरल अवेयरनेस में 3.75 और इंग्लिश लैंग्वेज में आपको 10 मार्क्स चाहिए थे। तो अगर आप इन सभी मार्क्स का टोटल करेंगे तो 43.5 आपका टोटल आएगा अगर आप सेक्शनल कट ऑफ क्लियर कर पा रहे हैं हर एक सब्जेक्ट का। पर क्या 43.5 ओवरऑल कट ऑफ था? नहीं।
स्टूडेंट्स, अगर मैं जनरल कैटेगरी में बात करूं तो 2021 में जो ओवरऑल कट ऑफ था वो 80.75 था। ये 225 में से हैं, आपको मैं बता रहा हूं। ये जो कट ऑफ मार्क्स हैं 2021 में आप देखेंगे तो 80.75, 2020 में 83.5, 71.25, 2019 में 74.5, 82, 17 में और 52.5 2016 में। तो अगर आप एक सेफ रेंज देखोगे तो कहीं ना कहीं आपको 80 मार्क्स अचीव करने ही होंगे in order to clear the mains cut off. Overall cut off की बात करें तो 80 मार्क्स आपको अचीव करने ही करने हैं। तो अभी से आप पढ़ाई शुरू कर दो क्योंकि कंपटीशन बहुत ज़्यादा है और इस बार वैकेंसी ज़्यादा है, तो आपको कट ऑफ कम देखने को मिल सकती है। स्टूडेंट्स, मैंने आपको पहले ही बताया था कि IBPS PO is a 3 stage process और यहाँ पर जो फाइनल कैलकुलेशन होता है वो आपके Mains के मार्क्स और इंटरव्यू के मार्क्स के बेसिस पे होता है। तो अगर मैं फाइनल कट ऑफ कैलकुलेट करूँगा, यानी 80% में वेटेज दूंगा आपके Mains के मार्क्स को और 20% वेटेज दूंगा आपको इंटरव्यू को। तो अभी एक छोटा सा कैलकुलेशन कर लेते हैं। मैंने आपको बताया था कि Mains कट ऑफ अगर हम 2021 की बात करें तो 2021 में जो Mains की कट ऑफ थी वो 80.5 थी और इसका वेटेज कितना है स्टूडेंट्स, 80%। तो अगर मैं 80.5 का 80% निकालूं तो मेरे को कितना मिलेगा, यहाँ पर आपका जो कैलकुलेशन होके आएगा वो 28.4 आएगा। यानी अगर आप 80.5 लेके आते हैं तो उसका 80% वेटेज 28.4 होगा। और फाइनल कट ऑफ की बात करूं, मैंने अभी आपको फाइनल कट ऑफ नहीं बताया। फाइनल कट ऑफ जो था वो 53.4 गया था आपके इंटरव्यू के मार्क्स को मिला के, अगर आपको किसी भी बैंक में सिलेक्शन चाहिए तो। तो अगर आपने 28.4 स्कोर किया तो आपको इंटरव्यू में कितने नंबर चाहिए, 53.4 में से अगर मैं 28.4 माइनस कर दूंगा तो 25 नंबर आपको इंटरव्यू में चाहिए, राइट। तो अगर आपको 20% के हिसाब से इंटरव्यू में 25 नंबर चाहिए, यानी आपका 100 नंबर का इंटरव्यू होता है, तो और आपको जब इसका 20% करके आपको 25 नंबर चाहिए तो कम से कम आपको 125 अचीव करने पड़ेंगे आउट ऑफ 100, तभी आपका जो ये वेटेज है वो 25 आएगा, which is not at all possible.
तो आप ये बिल्कुल मत सोचें कि आपने 80.5 अचीव कर लिया Mains की कट ऑफ में तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। कहीं ना कहीं आपको अपर एज पे ही स्कोर करना पड़ेगा, आपको 100 के आसपास स्कोर करना पड़ेगा अगर आपको फाइनल सिलेक्शन चाहिए। तो ये बात ध्यान रखिएगा, क्योंकि Mains का जो वेटेज है वो 80% है, इंटरव्यू का वेटेज 20% है। अगर आपने 80.5 मार्क्स अचीव किए हैं तो यहाँ पर 80% इसका 28.4 होता है। और फाइनल कट ऑफ मैंने आपको बताया 53.4 गई थी। तो आपको इंटरव्यू में कितने मार्क्स लाने की ज़रूरत है 100 में से, ताकि आप जब इसका 20% करें तो ये 25 निकल के आए। ये 125 पॉसिबल नहीं है। ये एक रियल लाइफ एग्जांपल से मैं समझा रहा हूँ कि कंपटीशन कितना ज़्यादा है। तो इन चीज़ों का ध्यान रखें। आपकी जो डेट्स हैं IBPS PO की एक्सपेक्टेड, वो 15 से लेकर 22 अक्टूबर तक आपके Prelims एग्ज़ाम होंगे। Mains एग्ज़ाम आपका 26 नवंबर को कंडक्ट कराया जाएगा। सिमिलरली यहाँ पर SBI PO, IBPS Clerk और SBI Clerk की भी मैंने आपको इम्पॉर्टेंट डेट्स दे दी हैं ताकि आपको हेल्प हो जाए कि किस तरीके से आपको अपने सारे एग्ज़ाम्स की तैयारी करनी है। स्टूडेंट्स, हमारे पास एक Ultimate Beebanker Course है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। ये सारे एग्जामिनेशंस की प्रिपरेशन का कोर्स है। तो यहाँ पर डेली लाइव क्लासेस होती हैं। हफ्ते में आप मान लीजिए 20 से 25 लाइव क्लासेस हम कंडक्ट कराते हैं आपकी क्यू आर ई और जनरल अवेयरनेस पे, ताकि आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएं। और अगर आपका किसी भी बैंक में जाने का सपना है, चाहे IBPS के बैंक हो, SBI हो, RRB हो, ECGC PO हो, तो ये जो कोर्स है वो सभी को केटर करता है। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, ज़रूर चेक करें डेमो कोर्स को। अभी फ्लैट 45% ऑफ चल रहा है। If you want to avail this offer you have to use the code banker45। तो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में इतना ही था। I hope कि आपको आइडिया लग गया होगा कि आपको कितनी मेहनत की ज़रूरत है, कितने मार्क्स लाने की ज़रूरत है, तभी आपका सिलेक्शन IBPS PO में हो पाएगा। Thank you students and thanks for watching ixamBee.